नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Knowledge Buzzz और आज के वीडियो में हम कंपेयर करेंगे जीके के पांच बुक को। यहाँ कंपेयर करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि इन पांचों बुक में से कौन सा बेहतरीन बुक है, कौन सा बुक आपको लेना चाहिए, ठीक है ना। तो यहाँ देख सकते हैं सबसे पहले हमारे पास Samanya Gyan Digdarshan 2022 का यूनिक पब्लिशर का ये बुक है, J K Chopra का बुक है। उसके बाद अगर हम बात करें तो हमारे पास NCERT SAAR संकलन कक्षा छः से लेकर बारह और ये डॉक्टर मनीष रंजन का बुक है। और उसके बाद अगर हम देखें तो किरण पब्लिकेशन का ये बुक देख सकते हैं, ये किरण पब्लिकेशन का बुक है जीके का। और यहाँ पे देख सकते हैं लूसेंट को भी मैंने यहाँ कंपेयर किया और साथ में यहाँ पे घटना चक्र का ये जीका का बुक है, ठीक है, 2022 एडिशन है ये। तो यहाँ सभी बुक हमारे पास लेटेस्ट एडिशन है। इन सभी में से पांचों में से हम कंपेयर करने वाले हैं कि कौन सा बुक आपके लिए बेहतर होगा। किसी भी बुक का मैं यहाँ प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे सभी बुक को देख चुका हूँ, उसके हिसाब से मैं आपको बताऊँगा कि मुझे इन पाँचों में से कौन ज़्यादा अच्छा लगा, किसमें आपको जानकारी ज़्यादा देखने को मिलने वाला है इन पांचों बुक के अंदर। तो सबसे पहले अगर हम बात करें घटना चक्र, ये यहाँ पे देखिएगा सामान्य ज्ञान 2022 दिग्दर्शन, और ये J K Chopra का बुक है, यूनिक पब्लिशर का बुक है, ठीक है, यूनिक पब्लिशर का बुक है। इस बुक का अगर एमआरपी के बारे में बात करें तो तीन सौ नब्बे रुपया एमआरपी आप देख सकते हैं, जिस पे आपको डिस्काउंट मिल जाएगा, ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, और लोकल मार्केट से भी ले सकते हैं। ऑनलाइन अगर परचेज करना होगा तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब यहाँ देखिए, यहाँ पे देखिएगा कि यहाँ पे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे ये बुक आधारित है, जो लेटेस्ट पैटर्न है उसको भी कवर किया गया है। छः से बारह तक के NCERT को सिलेबस को अच्छे से कवर किया गया है। और यहाँ पे सभी स्टेट के और जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट का एग्जाम होता है, railway ssc और जो भी एग्जाम होता है सभी के लिए अप्लीकेबल है, ठीक है। इस बुक को अगर अंदर से देखें तो अंदर में आपको सबसे पहले कि आपको इनके ऐप के बारे में जानकारी मिल जाएगा, जिसको दो स्टेप में आपको एक कोड मिलेगा और उसके बाद क्यूआर कोड आपको स्कैन करना है, जिससे आप इनके वीडियो वीडियो देख सकते हैं और इनके स्टडी मटेरियल को वहाँ देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखिएगा इस बुक में इन सभी एग्जाम को कवर किया गया, जिसमें एसएससी के सारे एग्जाम, सी जी एल हो गया, टेन प्लस टू हो गया, रेलवे स्टेट पीसीएस है और एसआई हो गया और कांस्टेबल हो गया, मतलब जितने भी स्टेट गवर्नमेंट पीसीएस के एग्जाम होते हैं और सेंट्रल गवर्नमेंट के सभी एग्जाम को इसमें कवर किया गया, ठीक है। इस बुक में अगर हम यहाँ देखें तो पहले पेज में कुछ ज़्यादा कुछ नहीं दिया हुआ है। यहाँ पे देखिएगा कुछ आपको पॉइंट बताया गया है कि ये बुक क्यों लेना चाहिए, और ये 2022 का लेटेस्ट एडिशन है, फोर्टीन्थ एडिशन है, ठीक है, चौदहवां संस्करण है ये बुक है। और यहाँ देखिएगा इस बुक का मैंने दोस्तों डिटेल रिव्यू दिया हुआ है, तो आप वहाँ जाके वीडियो को देख सकते हैं। यहाँ विषय सूची को पहले देखते हैं, इनके और भी बुक आते हैं, इन्हें भी आप देख सकते हैं। विषय सूची को पहले देखते हैं तो विषय सूची में आप देखिएगा कि प्राचीन भारत, पेज नंबर दो। और उसके बाद देखिएगा जितने भी टॉपिक दिए हैं सभी का पेज नंबर भी आपको दिया हुआ है, जिससे कोई भी टॉपिक आप खोज सकते हैं। जैसे मान लीजिए कि मुझे मौर्य मौर्योत्तर साम्राज्य देखना है तो पेज नंबर सत्ताईस में सीधा जाना है। बट अदर बुक में अगर हम कंपेयर करें तो ये चीज़ बहुत कम में देखने को मिलेगा। अभी हम सभी बुक को कंपेयर करेंगे यहाँ पे। देखिए मध्यकालीन भारत हर एक टॉपिक को आपको पेज नंबर से दिया हुआ है, मतलब खोजना बहुत ज़्यादा आसान है, ठीक है। आधुनिक भारत हो गया, आधुनिक भारत में देख सकते हैं राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन अलग से दिया हुआ है, ठीक है। तो आपको इस इस बुक में बहुत ही ज़्यादा डिटेल में और अच्छे तरीके से दिया हुआ है, लिंक करना आसान है। उसके बाद भारतीय कला संस्कृति, विश्व का इतिहास, भारत विश्व का भूगोल, उसके बाद भारत का भूगोल, पर्यावरण एवं जैविक विविधता, उसके बाद भारतीय राज्य व्यवस्था, उसके बाद भारतीय अर्थव्यवस्था, भौतिक विज्ञान, उसके बाद अगर हम बात करें तो रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान, उसके बाद अगर देखें तो विज्ञान, साइंस और टेक हो जाएगा, कंप्यूटर हो जाएगा, अंतर्राष्ट्रीय संगठन हो जाएगा, बेसिक सामान्य ज्ञान हो जाएगा, खेलकूद हो जाएगा, भारत के राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेश हो जाएगा, उसके बाद केंद्र शासित प्रदेश हो जाएगा, और उसके बाद देखेंगे तो ऑब्जेक्टिव हो जाएगा, ठीक है। ऑब्जेक्टिव भी आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ देखिएगा, सबसे पहले अगर पहला अध्याय देखेंगे तो इस बुक में अगर हम बात करें दोस्तों तो ऑब्जेक्टिव को भी मतलब स्टैटिक जीके को, को भी यहाँ कवर किया गया बेसिक सामान्य ज्ञान के रूप में, साथ में आपको स्टेट का जीके भी देखने को मिल जाएगा और प्लस में आपका अगर थ्योरी खत्म होता है तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। पहला अध्याय के बारे में बात करें तो पहला अध्याय में देख सकते हैं इंडियन हिस्ट्री है, जिसमें आपको प्राचीन भारत का सबसे पहले भारतीय इतिहास का आपको फ्लो चार्ट बताया दिया गया, जिसमें आधुनिक भारत, मध्यकालीन भारत और प्राचीन भारत सभी को बहुत ही अच्छे तरीके से कवर किया गया है, ठीक है। आगे अगर हम देखें तो यहाँ देख सकते हैं थ्योरी बहुत ही अच्छे तरीके से कवर किया गया है, ठीक है। सबसे पहले प्राचीन भारत का इतिहास का स्रोत है, उसमें देखिएगा पहला टॉपिक है साहित्य साक्ष्य मिला, धार्मिक साक्ष्य है, उसके बाद देखिएगा लौकिक साक्ष्य है, और इसी तरह से आपको बीच में टेबल देखने को मिल जाएंगे, उससे रिलेटेड जो भी आपने स्टडी किया उससे रिलेटेड आपको टेबल देखने को मिलेगा, जिससे आपको याद करना थोड़ा ज़्यादा आसान हो जाएगा। उसके बाद प्राग ऐतिहासिक काल में देख सकते हैं, अगर आपको अच्छे से पढ़ना है, डिटेल में पढ़ना है तो इस बुक को ज़रूर लीजिए। इस बुक में आपको डिटेल में जानकारी देखने को मिलेगा और यहाँ देख सकते हैं फिगर भी दिया हुआ है, ठीक है। फिर सिंधु सभ्यता, हर एक टॉपिक को बहुत ही अच्छे तरीके से इन्होंने दिया हुआ है और इस बुक का कोई मैं प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। बुक सच में अच्छा है, आप देख सकते हैं, ठीक है। जो है सो आपके सामने है। यहाँ देख सकते हैं सिंधु घाटी सभ्यता से स्थलों से प्राप्त अवशेष के बारे में यहाँ दिया हुआ है, कितने अच्छे तरीके से दिया हुआ है। इस बुक का अगर हम बात करें दोस्तों, पेपर क्वालिटी और प्रिंटिंग क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाला है पढ़ने में। बुक बहुत दोस्तों बहुत अच्छा है। वैदिक युग हो गया, उसमें देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से यहाँ टॉपिक को डिवाइड किया गया है, जगह जगह पे आपको टेबल देखने को मिल जाएगा, ठीक है। डिटेल रिव्यू मैंने किया हुआ है इस बुक का, तो आप उसे जाके देख सकते हैं। ये मध्यकालीन भारत देख सकते हैं, मध्यकालीन भारत में भी आपको हर एक चीज़ आपको अच्छे से देखने को मिलने वाला है, ठीक है। अब गुलाम वंश आया तो गुलाम वंश में सबसे पहले कुतुबुद्दीन ऐबक है, रजिया बेगम है, इल्तुतमिश है।
आ, हर एक शासन के बारे में बहुत ही अच्छे तरीके से इन्होंने बताया हुआ है, डिटेल में बताया हुआ है, ठीक है, यहाँ देख सकते हैं। तो स्टेट पीसीएस में भी ये बुक बहुत ज़्यादा उपयोगी साबित हो सकता है। अगर हम आगे देखें यहाँ पे तो गवर्नर के बारे में भी आप देखेंगे तो बहुत ही अच्छे तरीके से इन्होंने बताया है। फिर भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन स्टार्ट होता है, ये देख सकते हैं कि हर एक आंदोलन के बारे में बहुत ही अच्छे तरीके से इन्होंने बताया, जैसे क्रिप्स, क्रिप्स मिशन 1942, भारत छोड़ो आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन, और यहाँ पे हर एक आंदोलन के बारे में भी अच्छे से समझाया। टेबल आपको देखने को मिल जाएगा। तो बुक दोस्तों अच्छा है, बहुत ही डिटेल में, बहुत ही अच्छे तरीके से और बहुत ही क्लियर तरीके से इस बुक में आपको समझाया गया है, ठीक है। पढ़ने में आपको मज़ा आएगा। अच्छा बुक है दोस्तों, आप इस बुक को चाहे तो ले सकते हैं। अंत में मैं कंपेयर करूंगा कि इन सभी बुक में से कौन सा बुक अच्छा होना चाहिए। पहले आप इस बुक को देख लीजिए, साइंस और टेक भी देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से है। साइंस इस बुक में दोस्तों लूसेंट से भी ज़्यादा अच्छे तरीके से बताया गया है। लूसेंट में कुछ साइंस बायो आपको समझ में आ सकता है, बट साइंस में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होता है लूसेंट में, ठीक है। तो आप इसके साइंस को देख सकते हैं। साइंस इस बुक में बहुत अच्छे तरीके से डिटेल में समझाया गया है और स्टैटिक जीके भी आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है, जो कि लूसेंट में आपको देखने को नहीं मिलेगा। लूसेंट से ज़्यादा सिलेबस इस बुक में कवर किया गया है, ठीक है। आप देख सकते हैं कि यहाँ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी आपको अंतिम में मैंने बताया था कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी हर एक टॉपिक से देखने को मिलेगा। जैसे देखिए इतिहास हो गया, उसके बाद राज्य व्यवस्था हो गया, तो हर एक टॉपिक से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। ऐसा किसी भी बुक में आपको देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। तो इस बुक का जो एमआरपी मैंने बताया था तीन सौ नब्बे रुपये, जिस पर डिस्काउंट मिल जाएगा आपको। और यहाँ पे देखिएगा छः सौ पचपन रुपये, इस छः सौ पचपन पेज है इस बुक में, ठीक है। तो बुक दोस्तों अच्छा है, आप चाहे तो इस बुक को ले सकते हैं, ठीक है। चलिए अगले बुक को देखते हैं हम लोग। अगला बुक हमारे पास है NCERT सार संकलन। NCERT सार संकलन से पहले हम लूसेंट को एक बार कंपेयर करते हैं। लूसेंट आप सभी के पास होगा, ठीक है। लूसेंट में देखिए, लूसेंट भी अच्छा बुक है, बट इसमें आपको काफ़ी कमी भी देखने को मिलेगा। ये मेरे पास है 2019 का एडिशन, इसका नया एडिशन का जो प्राइस है एक सौ छियानवे रुपये होगा, ठीक है। और यहाँ देखिएगा, यहाँ पे विषय सूची जो है इसका बहुत ही ख़राब तरीके से दिया हुआ है, ठीक है। टॉपिक को उतने अच्छे तरीके से अरेंज नहीं किया है जैसा कि यूनिक पब्लिशर ने किया था अपने बुक में, J K Chopra वाले बुक में। और इस बुक में देख सकते हैं टॉपिक को बहुत ही अच्छे तरीके से अरेंज नहीं किया है, आपको कोई भी टॉपिक खोजना पड़ेगा, ठीक है। देख सकते हैं आप, सभी के पास होगा। स्टेट जीके इसमें कवर नहीं किया गया, मिसलेनियस कवर किया गया है, बट स्टेट जीके आपको कहीं देखने को नहीं मिलेगा और साथ में ऑब्जेक्टिव भी देखने को नहीं मिलेगा इस बुक के अंदर। अब यहाँ देखिए, अगर हम इसके कंटेंट को देखें तो कंटेंट ठीक ठाक है, लूसेंट का कंटेंट ख़राब नहीं होता है, बट इस बुक में क्या है, एक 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 टॉपिक को लिंक नहीं किया गया है, ठीक है ना। जैसे मध्यकालीन भारत ही आप देखेंगे तो उस टॉपिक में आप लिंक नहीं कर पाएंगे कि बलबन किसके बाद आया। बलबन के बारे में आप लोग अच्छे से पढ़ के देखिएगा।
आप लोग को ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ में नहीं आएगा, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें इस बुक में, इस बुक को मैंने पूरे अच्छे तरीके से पढ़ा हुआ है, तो इस बुक में नोट जो दिया हुआ है बीच बीच में वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा दिया हुआ है। यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन भी आते हैं, बट केवल इस बुक से आपका काम नहीं चलेगा क्योंकि गवर्नर के बारे में उतने अच्छे से क्लियर तरीके से इन्होंने दिया नहीं है, ठीक है, कि आपको पढ़ने में ज़्यादा मज़ा आए। तो कुछ तो, कुछ कुछ टॉपिक जो है बहुत ज़्यादा बोर बना दिया गया है। मैंने साइंस भी इस बुक से पढ़ा है, मुझे बहुत ज़्यादा समझ में नहीं आया, ठीक है ना। इस बुक का जो साइंस है बहुत ज़्यादा समझ में नहीं आया। हालांकि अगर हम बात करें कि इसका जो संविधान है वो बहुत ज़्यादा अच्छा लिखा हुआ है, मैंने संविधान पढ़ा है, मुझे बिल्कुल समझ में आया संविधान इस बुक से। तो कुछ कुछ टॉपिक इस बुक में अच्छे दिए हुए हैं, ठीक है, आप देख सकते हैं कि कुछ कुछ टॉपिक अच्छे दिए हुए हैं। तो आप चाहे तो इस बुक को भी ले सकते हैं, जल्दी से ख़त्म हो जाएगा ये बुक आपका, ठीक है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि कोई भी दो बुक लीजिए जीके का, और एक बुक जैसे लूसेंट के जैसा, जिससे आप थोड़ा अच्छे से जल्दी में रिवीजन कर सकें, पढ़ सकें, और एक बुक आप ले सकते हैं, उसका मैं सजेशन दूंगा आपको, ठीक है। बट ये ज़रूरी नहीं है, लूसेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, क्योंकि मार्केट में आप लूसेंट से भी अच्छे अच्छे बुक आ गए हैं, ठीक है। लूसेंट जो है अपने कंटेंट को बहुत अच्छे तरीके से सजाता नहीं है, जो मुझे ख़राब लगता है, और ठीक है, अपने आप पे कोई अपडेट नहीं करता है। लूसेंट का अगर कोई नया एडिशन भी लेंगे तो 10-12 पेज का अपडेट आपको देखने को मिलेगा और बहुत ज़्यादा अपडेट आपको देखने को नहीं मिलने वाला है, ठीक है। तो लूसेंट के बारे में मैंने मैंने बता दिया, लूसेंट मुझे लगता है कि सभी के पास होगा, ठीक है। आगे देखिएगा, अब NCERT सार संकलन कक्षा छः से लेकर बारह तक के आ, या ये बुक है, मनीष रंजन का ये बुक है। और बुक दोस्तों ये भी अच्छा है, इस बुक में आपको तीन सौ बहत्तर पेज देखने को मिलेंगे, दो सौ पंचानवे रुपये इसका प्राइस है और पचास हज़ार से अधिक है, आ, मतलब बताया कि इन्होंने बेच दिया है बुक को। अगर हम यहाँ देखें, यहाँ पहले एमआरपी के बारे में बात करें तो एमआरपी आप देख सकते हैं, एमआरपी कितना है दो सौ पंचानवे, जिसका जिसमें ऑफलाइन ऑनलाइन आपको डिस्काउंट मिल जाएगा और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर यहाँ देखें प्राचीन भारत है तो यहाँ भी यूनिक पब्लिशर के जैसा कंटेंट को बहुत ही अच्छे तरीके से सजा के दिया हुआ है, J K Chopra के बुक जैसा। और यहाँ पे देख सकते हैं आप कंटेंट में कोई कमी नहीं है। सबसे पहले देखिएगा इतिहास आया, उसमें तीनों इतिहास को कवर किया गया, भारतीय प्राचीन भारत, मध्यकालीन भारत, आधुनिक भारत, उसके बाद स्वतंत्रता आंदोलन, विश्व का इतिहास है, आ, कला एवं संस्कृति, विश्व एवं भारत का भूगोल हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद भारतीय राज व्यवस्था हो जाएगा। हर एक टॉपिक को पेज नंबर से आप खोज सकते हैं इस बुक में भी। उसके बाद अगर हम बात करें तो भारतीय अर्थव्यवस्था है, उसके बाद सब सामान्य ज्ञान एवं साइंस और टेक आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद आपको बेसिक सामान्य ज्ञान देखने को मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें, यहाँ पहला टॉपिक देखिएगा प्राचीन भारत का, तो भारतीय पहला टॉपिक आपको साहित्य साक्ष्य देखने को मिलेगा, धार्मिक साक्ष्य देखने को मिलेगा, बट इस बुक में आपको डिटेल में देखने को नहीं मिलेगा। इस बुक में आपको पॉइंट टू पॉइंट देखने को मिलेगा, मतलब जितना बहुत ज़्यादा आपको थ्योरी देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। विदेशी यात्रियों का विवरण हो गया, यूनान एवं रोम के लेखक का विवरण, ठीक है, चीनी वृत्तांत एवं उसके बाद देखिएगा हर एक टॉपिक को यहाँ भी टेबल बनाया गया है, बट कहीं भी आपको फिगर देखने को नहीं मिलेगा, मैप देखने को नहीं मिलेगा और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेगा इस बुक के अंदर, ठीक है। इस बुक के अंदर आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कहीं भी देखने को नहीं मिलेगा। बुक दोस्तों अच्छा है, आप चाहे तो इस बुक को ले सकते हैं, ठीक है। बुक है बेहतरीन है, इस बुक का मैंने डिटेल रिव्यू किया हुआ है, आप चाहे तो उसे देख लीजिएगा, ठीक है। और अगर इस बुक को परचेज करना होगा तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। हर एक टॉपिक को आ, मतलब कंटेंट इस बुक में बहुत ही अच्छे से सजा के लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। कंटेंट इस बुक का काफ़ी अच्छा है, पतला सा बुक है, बहुत ज़्यादा मोटा बुक नहीं है। हर एक टॉपिक को कवर करने की कोशिश की है इन्होंने अपने बुक में। दो सौ पंचानवे रुपये एम आर पी है और ये तीन सौ बहत्तर पेज है। मनीष रंजन इसके लेखक है। बुक दोस्तों अच्छा है, आप चाहे तो ले सकते हैं, बट इसमें आपको डिटेल में आपको थ्योरी देखने को नहीं मिलेगा, पॉइंट टू पॉइंट देखने को मिलेगा, डिटेल में जानकारी इस बुक से नहीं मिलेगा, ठीक है। चलिए आगे देखेंगे, आगे देखिएगा, आगे देखिएगा सामान्य ज्ञान। सामान्य ज्ञान किरण का ये है। ये अगर स्टैटिक जीके का कोई बुक चाहिए तो आप इस बुक को ले सकते हैं। इसका नया एडिशन भी आ गया है। ये बुक इसका जो नया एडिशन है वो ए फोर साइज में आया हुआ है, तो आप उसे लीजिएगा। ये पुराना एडिशन है, दो हज़ार बीस, अठारह बीस का होगा, ठीक है, बीस का होगा मुझे लगता है, ये दो हज़ार बीस का है। इस इनके बुक में क्या होता है, एडिशन लिखा नहीं रहता है कि कब का एडिशन है, ठीक है, किरण वाले बुक में। अब ये बुक दोस्तों सभी एग्जाम के लिए जितने भी बुक आपको मैंने दिखाया ना, सब NCERT पैटर्न पे ही होते हैं, ठीक है, कक्षा छः से लेके बारह तक के पैटर्न पे होते हैं, ठीक है, तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाला है। और ये बुक दोस्तों स्टैटिक जीके के लिए अगर आप याद करना चाहते हैं तो ये बुक बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। यहाँ देखिएगा भारतीय इतिहास हो गया, यहाँ भी विषय सूची इन्होंने काफ़ी अच्छा दिया हुआ है, ठीक है, आधुनिक भारत हो गया। उसके बाद यहाँ पे भारतीय इतिहास में सारा कुछ कवर किया गया है। फिर विश्व का इतिहास, भारतीय कला संस्कृति, उसके बाद भारतीय राजव्यवस्था, संविधान, भूगोल हो गया। उसके बाद अगर हम बात करें विश्व का भूगोल भी देखने को मिलेगा, भारत का भी इकोनॉमिक्स देखने को मिलेगा, सामान्य ज्ञान देखने को मिलेगा। साइंस इस बुक में भी दोस्तों अच्छा है, मैंने देखा है इस बुक का साइंस अच्छा है। साइंस और टेक देखने को मिलेगा, कंप्यूटर और बेसिक सामान्य ज्ञान मतलब स्टैटिक जीके वाला जो हो जाएगा पोर्शन वो भी कवर किया गया है, खेल कूद और स्टेट जीके भी कवर किया गया है यहाँ पे, ठीक है, और सभी चीज़ को कवर किया गया है यहाँ पे, कुछ भी आपका बचेगा नहीं। यहाँ भी आपको फ्लो चार्ट आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे सबसे पहले इन्होंने भारतीय इतिहास की महत्वपूर्ण तिथि, मतलब इतिहास में जो भी इंपॉर्टेंट तिथि तिथि हुआ ना, वो सबसे पहले इन्होंने दे दिया है। तो स्टैटिक जीके इस बुक का दोस्तों काफ़ी अच्छा है, आप इस बुक को ले सकते हैं यहाँ पे। और यहाँ देख सकते हैं प्राचीन भारत के स्रोत यहाँ देखने को मिल जाएंगे। और उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पे, सभी चीज़ आपको देखने को मिलेगा। जगह जगह आपको फैक्ट देखने को मिल जाएंगे, थ्योरी भी देखने को मिल जाएगा इस बुक में। और कंटेंट जितने अच्छे तरीके से ये सजा सकते थे और आ, आ, मतलब सजाया नहीं उतने अच्छे तरीके से। बाकी दो बुक मैंने दिखाया उसमें कंटेंट को अच्छे तरीके से सजाया, बट यहाँ देखिए कि यहाँ जो टॉपिक है इसको थोड़ा अंडरलाइन कर देते या कुछ हाईलाइट कर देते तो ज़्यादा अच्छा लगता है। तो यहाँ तो ये आपको इंटरेस्टिंग नहीं लगेगा। और कंटेंट भी, फॉन्ट भी बहुत छोटा है, प्रिंटिंग क्वालिटी हालांकि अच्छा है, बीच बीच में आपको टेबल देखने को मिलेगा। ठीक ठाक बुक है दोस्तों, आप चाहे तो ले सकते हैं। अगर स्टैटिक जीके के लिए कोई बुक ले रहे हैं तो जगह जगह पे आपको स्टैटिक फैक्ट देखने को मिलेंगे। देखिए टेबल में बना के दिया हुआ है स्टैटिक फैक्ट है, जो कि आपको बहुत ही ज़्यादा मदद करेगा, ठीक है। तो इस बुक को आप चाहे तो परचेज कर सकते हैं, ठीक है। बुक दोस्तों बेहतरीन है, आप इस बुक को, किरण वाले बुक को ले सकते हैं। जो नया एडिशन आया उसमें तो कम पेज होगा क्योंकि उसका जो साइज़ है उसको ए फोर किया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं नौ सौ बानवे पेज है और न्यू एडिशन का भी सेम प्राइस है, दो सौ उनचालीस रुपये प्राइस है। आप इस बुक को ले सकते हैं, ठीक है। और एक और बुक आता है, ये भी देख सकते हैं, भारत का मानचित्र, भारत का भूगोल, ये भी देख सकते हैं, दो सौ पचहत्तर रुपये है एम आर पी। और ये बुक का देख सकते हैं दो सौ उनचालीस रुपये है, जिस पे आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। अगर, अगर ये बुक लेना होगा तो ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों जगह आपको देखने को मिल जाएगा, आप इस बुक को परचेज कर सकते हैं, ठीक है। एडिशन आपको नहीं लिखा हुआ है इस बुक में, नंबर ऑफ पेज मैंने बता दिया, सभी चीज़ें, प्राइस भी मैंने बता दिया, ठीक है। बुक बुक है उनके लिए जो याद करना ज़्यादा पसंद करते हैं, इसमें आपको जगह जगह पे फैक्ट मिलेगा टॉपिक के साथ। उसके बाद अगर हम बात करें घटना चक्र का जी का, ये बुक मुझे शुरुआत में अच्छा लगा, बट कुछ कुछ टॉपिक इसके बोरिंग करते हैं मुझे, ठीक है। तो इसके बारे में हम देख लेते हैं, इसका मैंने डिटेल रिव्यू दिया हुआ है, ठीक है। इसमें आपको सामान्य ज्ञान भी मिलेगा और जागरूकता भी देखने को मिलेगा, मतलब कि अवेयरनेस भी देखने को मिलेगा जनरल नॉलेज के साथ है। इस बुक में सबसे पहले आपको ओलंपिक से रिलेटेड जानकारी देखने को मिलेगा और ये जो बुक है अप टू डेटेड है। इसमें देखिएगा विषय सूची इसके भी लूसेंट के जैसा उतने अच्छे तरीके से नहीं दिया हुआ, जो कि मुझे अच्छा नहीं करते लगता है, आकर्षण नहीं करता है। सारे टॉपिक दिए हैं। सबसे पहले भारतीय राजव्यवस्था है, उसके बाद इतिहास है, उसके बाद भूगोल है, उसके बाद कंप्यूटर है, जीव विज्ञान है, साइंस और टेक है, खेल खिलाड़ी और स्टैटिक जीके है, ठीक है। और यहाँ देखिए आपको जगह जगह आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। और थ्योरी को, कंटेंट को थोड़ा और भी अच्छे तरीके से ये अरेंज कर सकते थे, बट यहाँ पे कंटेंट को अरेंज नहीं किया है और मुझे उतना ज़्यादा खास ये बुक लगा नहीं, ठीक है। मैंने इस बुक को अच्छे से पढ़ा है, मुझे कुछ ज़्यादा खास नहीं लगा। साइंस हालांकि कुछ कुछ टॉपिक अच्छे लिखे हैं इन्होंने, लूसेंट से कंपेयर करें तो कंटेंट को थोड़ा अच्छा से अरेंज किया है, बट लूसेंट का कुछ अलग बात है इस बुक से कंपेयर करें तो लूसेंट मुझे इक्वल लगा, दोनों बुक एक दूसरे के इक्वल लगा, क्योंकि इस बुक में कंटेंट को सही से सजाया है। लूसेंट में कहीं कहीं जगह देखिएगा लिंक नहीं कर पाएंगे कंटेंट को, ठीक है ना। तो ये बुक है कहीं ना कहीं अच्छा है, क्योंकि जगह जगह पे आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा। कोई भी टॉपिक आपने पढ़ा उससे रिलेटेड आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा, फ्लो चार्ट आपको अच्छे से देखने को मिल जाएगा। तो बुक में हालांकि सब कुछ आपको देखने को मिलेगा, आप देख सकते हैं, कोई भी टॉपिक आपका बचेगा नहीं, ठीक है। टेबल भी आपको क्लियर देखने को मिलेगा, प्रिंटिंग क्वालिटी भी अच्छा देखने को मिलेगा। तो बुक दोस्तों अच्छा है, ठीक है। इसके अगर हम प्राइस के बारे में बात करें, इस बुक का मैंने डिटेल रिव्यू किया, आप देख लीजिएगा। दो सौ बीस रुपये न्यू एडिशन का प्राइस है, जिस पे आपको डिस्काउंट मिल जाएगा, बीस से तीस परसेंट भी डिस्काउंट मिल सकता है, मिनिमम ट्वेंटी परसेंट तो मिल ही जाएगा। नंबर ऑफ पेजेस के बारे में बात करें तो नंबर ऑफ पेजेज अगर आप देखेंगे यहाँ पे, तो नंबर ऑफ पेजेज है इसमें चार सौ आठ पेज आपको इस बुक के अंदर देखने को मिलने वाला है, ठीक है। तो इस बुक में देख सकते हैं कि यही एक, एक खास बात है जो कि किसी और बुक में आपको देखने को नहीं मिलेगा, कि इसमें जगह जगह पे आपको उस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन दिया गया है। जैसे कोई भी टॉपिक आपने पढ़ा तो उससे रिलेटेड आपको तुरंत क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और आपका रिवीजन काफ़ी अच्छा हो जाएगा। तो आप अच्छे से यहाँ पे रिवीजन कर सकते हैं, ठीक है। बुक है अच्छा है, देख सकते हैं कि जो गवर्नर के बारे में एक टेबल में बना के दिया हुआ है, जो कि किसी और बुक में आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो कुछ कुछ टॉपिक को बहुत ही अच्छे तरीके से इन्होंने दिया हुआ है। मैंने इसका राजनीति शास्त्र देखा तो वो मुझे ज़्यादा अच्छा नहीं लगा, बट टेबल जो है वो बहुत ज़्यादा क्लियर है, बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं और इम्पोर्टेंट टेबल इस बुक में दिए हुए हैं, ठीक है। बुक बहुत ज़्यादा मोटा नहीं है, आपको कुछ टॉपिक पढ़ने में अच्छा लगेगा। जो बुक का खास बात है, ये किसी बुक में आपको देखने को नहीं मिलेगा कि आपका साथ साथ क्या होगा, रिवीजन भी होते जाएगा। तो रिवीजन पे इन्होंने ध्यान दिया हुआ है। कंटेंट है साइंस का अच्छा है, हिस्ट्री का कंटेंट अच्छा है, ठीक है, तो देख सकते हैं। चलिए, तो यहाँ मैप भी देखने को मिलेगा आपको, मैप भी यहाँ इस बुक में देखने को मिल जाएगा। तो बुक के ठीक है, न्यू बुक है, थर्ड एडिशन है घटना चक्र का, तो आप इस बुक को चाहे तो ले सकते हैं। चलिए अब इस इन पांचों बुक में से कौन सा बुक है आपको लेना चाहिए उसके बारे में हम डिस्कस करते हैं, ठीक है। पांच बुक हमारे पास है यहाँ पे, पांचों बुक को हम देख लेते हैं। अगर आपको डिटेल में थ्योरी पढ़ना है तो आप इस बुक को लीजिए। घटना ये कौन सा बुक है, J K Chopra का बुक है, Samanya Gyan Digdarshan. सबसे ज़्यादा डिटेल में आपको इसी बुक में देखने को मिलेगा, हर एक चीज़ को बहुत ही अच्छे तरीके से कवर किया गया है इस बुक के अंदर, ठीक है। सबसे ज़्यादा अच्छा मुझे यही बुक लगा क्योंकि इसमें आपको डिटेल थ्योरी देखने को मिलेगा, ठीक है। और उसके बाद अगर आपको शॉर्ट में पढ़ना है तो आप इस बुक को ले सकते हैं, NCERT सार संकलन, मनीष रंजन का ये बुक है। अगर आपको शॉर्ट में देखना है, ज़्यादा डिटेल में आपको थ्योरी नहीं पढ़ना है तो आप इस बुक को ले सकते हैं। हालांकि इसमें भी ये ज़्यादा बेहतर है इस बुक से, ठीक है।
तो आप इस बुक को भी ले सकते हैं। यहाँ छोटे छोटे टॉपिक को भी अच्छे से दिखाया गया है, इस बुक में भी दिखाया गया है, ठीक है। तो मुझे जो अच्छा बुक लगा, जो भी मैंने पांचों बुक पढ़ा, मुझे ये जो एनसी Samanya Gyan Digdarshan है ये ज़्यादा बेहतर लगा J K Chopra वाला, क्योंकि इसमें कोई भी टॉपिक बचेगा नहीं, कोई भी टॉपिक को अच्छे तरीके से दिया हुआ है। तीन सौ नब्बे रुपया इसका एम आर पी है, मैंने बता दिया था। और ये भी बुक आप चाहे तो ले सकते हैं, ठीक है। दोनों में से कोई भी बुक लीजिए, बट मैं आपको प्रेफर करूँगा कि इस बुक को आप चाहे तो ले सकते हैं। और उसके बाद आपको अगर लेना है, अगर आपको फैक्ट याद करना है तो इस बुक को ले सकते हैं। ये आपको आ, ये याद क-, मतलब फैक्ट इसमें ज़्यादा दिया हुआ है, ठीक है। आप इस बुक को ले सकते हैं स्टैटिक जीके के लिए। बट आ, ये बुक अगर आपको चाहिए तो ये बुक तो मुझे लगता है सबके साथ पास होगा, ठीक है। आप इस बुक को ले लीजिए और साथ में आप लूसेंट को ले लीजिए, ठीक है। दोनों को मिला के पढ़िए तो ज़्यादा आपको नॉलेज होगा, ठीक है। और बाकी इनमें से जो भी बुक आपको पसंद आता है सभी के बारे में मैंने डिटेल में बता दिया, प्राइस भी बता दिया, किसमें कितना पेज है सब कुछ बता दिया। तो जो भी आपको बुक लेना है आप कोई भी बुक ले सकते हैं। किसी भी बुक का मैंने प्रमोशन नहीं किया, जो मैंने बुक पढ़ा उसके बारे में मैंने बताया कि मुझे जो सबसे अच्छे बुक लगे, एक J K Chopra का ये यूनिक पब्लिशर का बुक है, ठीक है। और दूसरा बुक जो है सामान्य Lucent Samanya Gyan, ये भी अच्छा है। कहीं ना कहीं दोनों अच्छे हैं, पर साइंस से नहीं देखिएगा लूसेंट से, साइंस आप इस बुक से देख सकते हैं, साइंस इस बुक का ज़्यादा बेहतर है, ठीक है। तो आप इन दोनों बुक को ले सकते हैं, बाकी आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको इन सभी में से कौन सा बुक है अच्छा लगा। सभी का मैंने आपको पॉजिटिव नेगेटिव पॉइंट बता दिया है, ठीक है, ठीक है ना। अगर आपको अभी भी कोई डाउट होगा तो आप लोग कमेंट करके मुझे बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करके चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट, सपोर्ट कीजिएगा। आशा करता हूँ कि आज के दिन आप लोग का काफ़ी अच्छा रहे। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। Thank you.